आज हम कक्षा 9th का 13.5 का प्रश्न क्रमांक 7 हल करेंगे। सबसे पहले प्रश्न पढ़ लेते हैं। किसी गोदाम की माप इतनी दी है और इस गोदाम में इतनी माप की लकड़ी के अधिकतम कितने क्रेट रखे जा सकते हैं। क्रेट का मतलब आप बॉक्स से ले सकते हैं। तो क्रेट की संख्या निकालने के लिए हम क्या करेंगे, गोदाम का जो आयतन है उसके गोदाम के आयतन में एक क्रेट को आय एक एक क्रेट के आयतन का भाग दे देंगे तो क्रेट की संख्या आ जाएगी। तो हमें सबसे पहले गोदाम का आयतन निकालना पड़ेगा। हम लिखेंगे गोदाम का आयतन, ये होता है L into B into H, क्योंकि गोदाम घनाभ आकार का है, है ना, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई दी है, इसका मतलब गोदाम घनाभ आकार का है। यहाँ पर हम लिख लेंगे गोदाम की माप जो हमें दिया है उसको हम लिख लेंगे। तो ये होती है, ये इन्होंने दी है हमें 40 एम, ये हो गया एल बराबर 40 एम, बी बराबर कितना हमें दिया है 25 मीटर और ये एच बराबर हमें दिया है 5 मीटर। यहाँ पर हम गोदाम का आयतन निकाल लेंगे। ये हो जाएगा 40 गुणित 20 गुणित 5, तो इस तरह से हमारा गोदाम का आयतन आ जाएगा 15,000 मीटर स्क्वायर। सॉरी, ये 5 नहीं है, 15 दिया है हमें, 15,000 मीटर स्क्वायर। अब एक क्रेट का आयतन निकालेंगे। क्रेट का माप कितना दिया है क्वेश्चन में से देख के उसका मान रख देंगे। 1.5 गुणित 1.25 गुणित 0.5, ये मीटर क्यूब हो जाएगा। तीनों के एक एक मीटर हो जाएंगे, इसका मतलब ये मीटर क्यूब हो जाएगा। यहाँ पर हम तीनों को गुणा नहीं करेंगे क्योंकि ये बाद में कल भाग देना पड़ेगा, तो ये कट जा काटने के काम आएंगे। 15 गुणित 125 गुणित 5, ये हमने क्यों लिखा है, जो दशमलव के बाद की संख्याएं हैं उतने नीचे जीरो आ जाएंगे। इसका एक शून्य आ जाएगा, इसके दो शून्य आ जाएंगे और इसका एक शून्य आ जाएगा, है ना। तो ये हो जाएगा मीटर क्यूब एक क्रेट का आयतन। अब हम लिखेंगे गोदाम में रखे जाने वाले अधिकतम क्रेट की संख्या। ये हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि गोदाम में रखे जाने वाले क्रेट की संख्या के लिए गोदाम के आयतन में एक क्रेट का आयतन से भाग कर देंगे। ये हो जाएगा हमारा गोदाम का आयतन।
और बटे एक क्रेट का आयतन। जैसे इसी में एक एग्जाम्पल दिया है, एक दीवार में कितनी ईंटें आ सकती हैं, तो उसके लिए हमने क्या किया था, दीवार के आयतन में एक ईंट के आयतन से भाग दे दिया था। इसी तरह से जब दिनों की संख्या या कुछ कोई संख्या निकालनी पड़ती है तो कुल आयतन में एक चीज़ के आयतन का भाग दे देते हैं। ये हो जाएगा पंद्रह हज़ार भागित, अब ये जो हमारा आया था पंद्रह गुणित एक सौ पच्चीस गुणित पाँच और ये नीचे था दस हज़ार, है ना, इसको हमने यहाँ नीचे लिख दिया है पंद्रह हज़ार भागित एक सौ पंद्रह गुणित पच्चीस एक सौ पच्चीस गुणित पाँच भागित दस हज़ार। अब इस दस हज़ार को ऊपर ले जाएंगे। बस यही ये कैलकुलेशन समझने का होता है। ये दस हज़ार ऊपर चला जाएगा। ये क्यों चला जाएगा? जब हम सिंपल सा भाग करते हैं दो बटे दो बटे चार, तो हम क्या करते हैं दो गुणित चार बटे दो, ऐसा हो जाता है, है ना। ये हमने आपको समझाने के लिए लिखा है। यहाँ पर हमारा क्या आ जाएगा, इसको हम डिवाइड कैलकुलेट कर लेंगे। तो सबसे पहले तो हम इसको पाँच से काटेंगे, तो ये हो जाएगा पाँच तिरी पंद्रह, ये तीन हज़ार गुणित ये जो एक सौ पच्चीस से है ये कितने बार कट जाएगा, आठ बार, क्योंकि पच्चीस दूनी एक सौ पच्चीस दूनी दो सौ पचास और ये आठ बार कट जाएगा, है ना। और नीचे क्या बचेगा हमारा, पंद्रह। तो ये हमारा हो जाएगा आठ तिरी चौबीस हज़ार भागित पंद्रह, है ना। ये हो जाएगा हमारा पंद्रह एकम पंद्रह और ये <clears throat> पंद्रह पौना पचहत्तर, पंद्रह छंग नब्बे और ये सोलह हज़ार आ जाएगा हमारा आंसर। ये हम आपको यहाँ करके दिखा देते हैं, चौबीस हज़ार भागित पंद्रह, है ना। तो ये हो जाएगा पंद्रह एकम पंद्रह और ये बचेगा नौ, पंद्रह छंग नब्बे और ये दो शून्य, यहाँ पर एक शून्य इसका और ये अस्सी आएगा हमारा। एक सौ पच्चीस से इसको डिवाइड, दस हज़ार को एक सौ पच्चीस से डिवाइड करेंगे तो हमारा आ जाएगा अस्सी। तो ये हो जाएगा हमारा सोलह हज़ार। नीचे लिख देंगे हम, अतः गोदाम में रखे जाने वाले अधिकतम क्रेट की संख्या कितनी होगी? सोलह हज़ार होगी। इस क्वेश्चन में आपको जो भी प्रॉब्लम है आप मुझे कमेंट्स में भेज सकते हैं और आगे बताइए आप कौन से क्वेश्चन करना चाहते हैं, उस पर हम वीडियो बना के देंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you.